हेलो क्रिकेटर्स आज मैं आपके लिए इस जी की कॉम्बो थाई कर रिव्यू रे किया हूँ फ्रेंड्स पहले आप कॉम्बो थाई देख लीजिए इसकी यह फ्रेंड्स ताइवान का जो मैटल होता है फ्रेंड्स यह उसमें बनी हुई है हमारी कॉम्बो थाई इसकी वैलगोरो देख लीजिए दोस्तों काफी बढ़िया वैलगोरो का यूज्ट हुआ गया गया फ्रेंड्स के यह दोस्तों शीट और लिटलॉन दोनों के अंदर बनी हुई हो ताइवान की जो फॉर्म होती है उसका यूज करा गया है यह देखिए फ्रेंड्स इसकी ठिकने किक्टी मोटी है और इसके अंदर की साइट शीट है उपर की साइट निटलॉन है फ्रेंड्स बैक साइट पूरे में टावल का यूजड है इनर में भी आउटर में भी और येभी देखियों किती हैवी शीट है कि अंदर इसमें भी निटनाॉनल शीट दोनों का यूज़ किया हुआ है और इसमें खाज पास लिए अगर आप खाली थाई का यूज़ करना चाहते हो तो थाई का यूज़ कर लो इसके अलग निकाले के अलग दो अब यहां आपकी थाई बन गए और इसके पीछे भी अंदर लिटलॉन लगी हुई है और उपर के साइड टावर लगी हुई है काफी सॉफ्ट है यह काफी मुलायम है आपकी कबर में चुपेगी नहीं बिल्कुल भी यह देखिए पूरे पर टावल का यूज़ करा गया है और इसके लास्टिक बहुत अच्छी क्वाल्टी की है इसमें अगर अगर आप इसे कॉंबो के तरह यूज़ करना चाहते हो तो फ्रेंट इसको आप कॉंबो के तरह भी यूज़ कर सकते हो अराम से हो जाता है यह काफी अच्छी कॉंबो लग रही है दोस्तों कमफर्टेबल भी है थिकनेश की काफी अच्छी है बॉल फ्रेंट्स बिल्कुल ने लगेगी इसके अंदर कुछ परसन कूछते है कि भाईया बॉल लग जाएगी इसमें किते मतलब स्विट है तो फ्र बनी हुई है क्योंकि बहुत ही कमफर्टाई ऐसी होती है दो शीट में बनी होती है यह पुरी लिट्लाउन में बनी होती है इसमें अंदर शीट का यूज करा गया है उपर लिट्लाउन का यूज करा गया है इस साइड लिट्लाउन और शीट का यूज करा गया है इस लुक्ति पढ़नार नहीं होगा काफी है भी बनाई गई है दोस्तों यह कि टावल काफी अच्छी यूज़ करी गई है फ्रेंड्स खास बात यह आप ठाई चाओ ठाई यूज़ करलो कॉमो चाओ ढोनों यूज़ करलो फ्रेंड्स काफी टाउंक कमफर्टेबल भी है सिलाई वेगलर फ्रेंड सब अच्छी होई करवार केस के उपर यह देखिए दोस्तों यह इसका डिजाइन है कैसे लेगी आपको यह यह कौम बो था ही कमेंट बॉक्स में प्रेंड जो गरे बताइएगा और इनोंने मेरे चैनल आरके स्पोर्स आसिस को सब्सक्राइब नहीं किया है प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थांक यू फ्रेंड्स